Good morning to all of you. आज हम al nino और la nino के बारे में जानेंगे। al nino और la nina ये दोनों ही घटनाएं हमारे इंडियन monsoon पे अपना प्रभाव डालती हैं। और इंडियन monsoon, क्योंकि हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो डिपेंड करता है monsoon के ऊपर, तो इस नाते हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को ये प्रभावित करता है al nino, और हमारी अर्थव्यवस्था को प्रभावित करती हैं ये घटनाएं, तो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और साथ ही साथ क्योंकि न्यूज़ में जब कभी बहुत तेज़ ठंड की बात होती है या गर्मियों में चलने वाली हीट वेव की बात होती है या भारत में सूखे की स्थिति आती है या भारत में बाढ़ की स्थिति आती है, तो उस समय में हम इन दोनों ही वर्ड्स को न्यूज़ में कंटिन्यूस मैनर में देखते हैं। al nino का प्रभाव है क्या, la nina का प्रभाव है क्या। तो आज हम इन दोनों घटनाओं के बारे में जानेंगे। और क्योंकि al nino और la nino केवल भारतीय monsoon को या हिंद महासागर पे ही अपना प्रभाव नहीं डालती, वैश्विक स्तर पे इन दोनों घटनाओं का क्या प्रभाव पड़ता है, आखिर ये दोनों घटनाएं किस तरह से घटित होती हैं, क्यों हम कहते हैं कि al nino जब कभी हावी होता है, यानी al nino की जो वार्म करंट है वो हमारे इंडियन ओशन में आती है, तो जिसके चलते हमारे monsoon को ये क्या करती है, बहुत कम कर देती है, यानी हमारे भारत में सूखे की स्थिति आ जाती है। तो ऐसा क्या घटित होता है कि हमारे इंडियन monsoon पे इतना ज़्यादा प्रभाव इसका पड़ता है, आखिर हिंद महासागर में क्या घटना घटित होती है, डिटेल में जानेंगे और बाकायदा मैप के थ्रू इस बात को समझेंगे कि ये किस तरह से al nino और la nina अपना प्रभाव डालते हैं, किस तरह से वर्क फंक्शन करते हैं उसके बारे में भी जानेंगे, और इसके अलावा किस तरह से जनरेट होते हैं और आखिर ये घटित, ये घटना घटित होने के पीछे, al nino la nina के आने के पीछे कारण क्या है, क्यों आते हैं ये, इस बात को भी जानेंगे। देखिए, सबसे पहले हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हम जानें ट्रेड विंड्स के बारे में, व्यापारिक पवनों के बारे में, और दूसरा आज की क्लास में इंपॉर्टेंट है करंट्स, ओशियन में चलने वाली करंट्स। क्योंकि मैप देखते ही आप समझ ही गए हैं हम बात कर रहे हैं पैसिफिक ओशियन की, और पैसिफिक ओशियन में भी हम आज की क्लास में देखने वाले हैं सदर्न पैसिफिक ओशियन को, साउथ पैसिफिक ओशियन को। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। हम ऑलरेडी धाराओं को डिस्कस कर चुके हैं, करंट्स को। आज उन करंट्स का पूरी तरह से फिर से यूज होने वाला है, क्योंकि geography के जितने भी टॉपिक हैं वो आपस में कहीं ना कहीं इंटरलिंक के चलते हैं। तो हम बात कर रहे हैं al nino की, और हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हमें करंट्स पता होनी चाहिए कि करंट कौन सी किस प्रकृति की नेचर की है और किस डायरेक्शन में चल रही है, क्योंकि al nino भी क्या है, एक धारा है, एक करंट ही है, और प्रकृति में कैसी है, गर्म है, वार्म करंट है al nino. और la nina क्या है, ठंडी जलधारा है। ठीक है, तो धाराओं को डिस्कस कर चुके हैं, फिर से यूज होने वाला है। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं ट्रेड विंड्स, क्योंकि जब कभी आप करेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं al nino के, तो उस समय आप ये देखते हैं कि वॉकर सेल वीक हो गया है, वॉकर सेल या वॉकर सर्कुलेशन वीक हो गया है, कब, जब al nino का प्रभाव है। इसके अलावा हम देखते हैं कि ट्रेड विंड्स, व्यापारिक पवनें जो हैं वो कमजोर हो चुकी हैं। तो किस तरह से व्यापारिक पवनों का प्रभाव कम होता है और किस तरह से वॉकर सर्कुलेशन वीक होता है, दोनों ही चीजों को जानते हैं।
आपको यहाँ पे मैप में दिखाई दे रहा है, ये है इक्वेटर, विषुवत रेखा, ये है कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। हमारे लिए ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न आज की क्लास में और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लोकेशन मैप के यूज़ का यही पर्पज रहता है कि हमें लोकेशन और डायरेक्शन दोनों का बहुत सटीक आइडिया रहे, ताकि हमारे माइंड में जो कंसेप्ट क्लियर होने वाला है वो बहुत बेहतर तरीके से याद भी रहे हमेशा, है ना। डायरेक्ट रटना बिल्कुल भी नहीं है। ये आपको दिखाई दे रही है इक्वेटर, विषुवत रेखा। हम जानते हैं कि विषुवत रेखा पे हमेशा टेम्परेचर कैसा रहता है, हाई टेम्परेचर, क्योंकि आज की क्लास में जो टर्म हम समझने वाले हैं ENSO, El Nino southern oscillation, ENSO, तो क्योंकि ये सदर्न हेमिस्फेयर में घटित हो रही है, ये ऑसिलेशन कहाँ पे हो रहा है, सदर्न हेमिस्फेयर में। किसका ऑसिलेशन की हम बात कर रहे हैं, टेम्परेचर के, तापमान के। तो तापमान किस तरह से शिफ्ट होता है कहाँ पे, साउथ पैसिफिक ओशियन में, और किस डायरेक्शन में, ईस्ट टू वेस्ट, यानी हम यूज करने वाले हैं कौन सी डायरेक्शन का, ईस्ट और वेस्ट का। जैसे हमारे लिए स्थिति अगर हम देखें कौन सी इंपॉर्टेंट है, तो जो ऑस्ट्रेलिया आपको दिखाई दे रहा है, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, इसके पूर्व और उत्तर में, और साथ ही साथ जो आपको साउथ अमेरिका दिखाई दे रहा है इसका पश्चिमी भाग जो है यानी पैसिफिक ओशियन का पूर्वी हिस्सा, ये इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि इक्वेटर पे सन वर्टिकल रहता है कब, मार्च में और सितंबर में। और थ्रू आउट द ईयर की बात करें तो विषुवत रेखा पे तापमान क्या रहता है, ज़्यादा रहता है, हाई टेम्परेचर रहता है। हाई टेम्परेचर रहता है, यहाँ से हवाएं ऊपर उठती हैं और यहाँ पे हम जानते हैं कि ऑफिस टाइम रेन कहते हैं हम, विषुवत रेखा पे जो बारिश होती है। खैर हाई टेम्परेचर रहता है, इसका मतलब प्रेशर लो रहता है, क्योंकि तापमान का और दाब का आपस में रिलेशन कैसा है, जस्ट अपोजिट है। जब हाई प्रेशर है तो वहां पे लो टेम्परेचर होगा, अगर हाई टेम्परेचर है तो वहां पे लो प्रेशर होगा, ठीक है। तो हाई टेम्परेचर रहता है इक्वेटर पे, लो प्रेशर रहता है, हाई टेम्परेचर रहता है। मार्च और सितंबर ये दो वो महीने हैं जब सन वर्टिकल होता है इक्वेटर के ऊपर। जून में सूर्य हमारे पास रहता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, और दिसंबर में रहता है मकर रेखा पे वर्टिकल, ठीक है। जब विषुवत रेखा पे हम जानते हैं कि हाई टेम्परेचर रहता है और लो प्रेशर रहता है, इस लो प्रेशर के बेल्ट को भरने के लिए हवाएं आती हैं, कहाँ से, उत्तरी गोलार्ध से भी और दक्षिणी गोलार्ध से भी। इन हवाओं की डायरेक्शन क्या होती है, जिनको हम ट्रेड विंड्स कहते हैं, व्यापारिक पवनें, इन हवाओं की डायरेक्शन होती है ईस्ट टू वेस्ट। हमारी अर्थ रोटेट कैसे कर रही है, वेस्ट, पश्चिम से पूर्व की तरफ, वेस्ट टू ईस्ट रोटेट कर रही है। फेरल का नियम क्या कहता है, ये जो चलने वाली हवाएं हैं फेरल के नियम का पालन करते हुए नॉर्दर्न हेमिस्फेयर उत्तरी गोलार्ध में अपने राइट साइड में टर्न होती हैं और दक्षिणी गोलार्ध सदर्न हेमिस्फेयर में अपने लेफ्ट साइड में टर्न होती हैं। तो टर्न होकर के ये राइट साइड में टर्न हुई, ये लेफ्ट साइड में टर्न हुई। हवाएं यहाँ पे आ क्यों रही हैं, क्योंकि लो प्रेशर बना हुआ है। इस लो प्रेशर के बेल्ट को भरने के लिए उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्धों से हवाएं आ रही हैं।
ये हवाएं, इनकी डायरेक्शन क्या रहती है? ईस्ट टू वेस्ट रहती है। क्या ये केवल हवाएं ही आती हैं, केवल ट्रेड विंड्स ही चलती हैं? नहीं, यहाँ सरफेस के पानी को भी अपने साथ लेकर चलती हैं। इसीलिए जब हमने पैसिफिक ओशन की करंट्स को डिस्कस किया था तो हमने देखा था किस तरह से इक्वेटोरियल करंट जो है वो ईस्ट टू वेस्ट मूव करती है, पूर्व से पश्चिम की तरफ चलती है। तो यहाँ पे साथ साथ पानी को भी ला रही है, यानी जल भी कहाँ चल रहा है? ईस्ट टू वेस्ट चल रहा है। इसका मतलब यहाँ का जो गर्म पानी है वो इन हवाओं के व्यापारिक पवनों के साथ साथ जो विषुवतीय जलधारा चल रही है वो कहाँ पे आ रही है? इस वाले स्थान पे आ रही है। अब ये स्थान कौन सा दिखाई दे रहा है? ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया का पूर्वी भाग और यहाँ पे जो छोटे-छोटे द्वीप हैं वो। यहाँ पे तापमान क्या हो रहा है? बढ़ रहा है और प्लस में जो ओशियन का वाटर, जो सरफेस का जो टेम्परेचर है वो भी बढ़ रहा है। यानी यहाँ पे क्या क्रिएट है? हाई टेम्परेचर। हाई टेम्परेचर है, इसका मतलब यहाँ पे लो प्रेशर है। हाई टेम्परेचर से हवाएं क्या होती हैं? ऊपर उठती हैं। ये हवाएं ऊपर उठी हैं और अपने साथ मॉइस्चर को लेकर उठी हैं। ये कहाँ तक जाती हैं? ट्रोपोस्फेयर तक जाती हैं और वहां जाकर के कंडेंसेशन होता है, बादल बनते हैं, कंडेंसेशन होता है, किस तरह से प्रेसिपिटेशन पॉइंट के बाद में रेनफॉल होता है। तो यहाँ पे क्या हो गया है? रेनफॉल हो गया है। अब ये बारिश ने क्या किया है? यहाँ के पानी के तापमान को कम कर दिया है। तो ये पानी कैसा बन गया? यहाँ पे ठंडा बन गया है। ये एक सामान्य स्थिति को हम समझ रहे हैं, किस तरह से व्यापारिक पवनें चल रही हैं, किस तरह से जलधारा चल रही है, गर्म पानी जो है वो किस तरह से आकर इकट्ठा हो रहा है ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्व में और इंडोनेशिया के पूर्वी हिस्से में। यहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है, इस नाते यहाँ से हवाएं ऊपर उठती हैं, लो प्रेशर बनता है और फिर ये हवाएं यहाँ पे इस डायरेक्शन में मूव करती हैं, इस डायरेक्शन में चली। अब क्योंकि यहाँ पे गर्म हवा ऊपर उठी थी, ट्रोपोस्फेयर हम जानते हैं ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है, टेम्परेचर डाउन करता है, डिक्रीज करता है, टेम्परेचर लो होता है। यहाँ पे ये ठंडी हवाओं से मिली, यहाँ पे मॉइस्चर इन्होंने अपना खो दिया। इसके बाद ये चली ड्राई एयर के रूप में, यहाँ पर आकर के, यानी हम बात कर रहे हैं, इसको इरेज करके देखते हैं, हम बात कर रहे हैं दक्षिणी अमेरिका के पास, यहाँ ये हवाएं नीचे उतरती हैं। अब ये हवाएं नीचे उतर के, क्योंकि हवा कैसी है, ड्राई, शुष्क हवा है, ये ड्राई एयर है, नीचे उतर के ये क्या करती हैं, यहाँ पे टेम्परेचर को कम करती हैं, कोल्ड लेकर आती हैं। और ये इस तरह से अभी हमने देखा, यहाँ से ऊपर उठती हैं और किस तरह से इस डायरेक्शन में मूव करती हैं। यहाँ से ये टेम्परेचर कौन सा था, हाई टेम्परेचर। यहाँ कैसा है, लो टेम्परेचर। यहाँ का प्रेशर कैसा है, हाई टेम्परेचर है तो लो प्रेशर है। यहाँ पे जब तापमान कम है तो दाब कैसा है, उच्च है, हाई प्रेशर है। ये सामान्य स्थिति है। इसीलिए आप बुक्स वगैरह में डायरेक्ट लिखा हुआ देखते हैं कि सामान्य स्थिति की जब हम बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया के पास तापमान ज़्यादा है और इस स्थान पे लो प्रेशर, कम वायुदाब की स्थिति बनती है। और अगर हम बात करें दक्षिणी अमेरिका की या पूर्वी प्रशांत महासागर की, पूर्वी प्रशांत महासागर की बात करें, यहाँ पे लो टेम्परेचर, तापमान कम है और वायुदाब कैसा है, उच्च है। ये स्थिति सामान्य है। यहाँ पे हमने क्या देखा, क्या होता है, रेनफॉल होता है, इस जगह पे रेनफॉल हो रहा है और यहाँ पे स्थिति कैसी बन जाती है, फिर कोल्ड बन जाती है। ये इस पूरे सर्कुलेशन को क्या कहते हैं, वोकर सर्कुलेशन कहते हैं।
वोकर सर्कुलेशन। अब हमने क्या कहा, जब al nino की स्थिति होती है उस समय के अंदर al nino, ये जो वोकर सेल है, वोकर सर्कुलेशन है, ये वीक हो जाता है। अब हम देखेंगे कि किस तरह से वीक हो जाता है। सामान्य स्थिति में ट्रेड विंड अपना क्या रोल प्ले कर रही है, व्यापारिक पवनें, ये हमने देखा। एक स्थिति धाराओं की ओर देख लेते हैं क्योंकि धाराओं का भी अपना प्रभाव है। तो देखिए, जब हम बात कर रहे थे धाराओं की, इक्वेटोरियल करंट चल ही रही है, ठीक है। इसके अलावा अगर यहाँ के करंट्स की हम बात करें तो नीचे से कौन सी जलधारा आ रही है, ये आ रही है अंटार्कटिका से, सरकम अंटार्कटिका कोल्ड करंट, ये धारा आ रही है। ये धारा एक तो सीधी निकल जाती है और दूसरा यहाँ पे लैंड के नाते टर्न हो जाती है, और इस धारा को हम क्या कहते हैं, पेरू की धारा, पेरू करंट। ये पेरू की करंट प्रकृति में कैसी है, नेचर में कैसी है, ठंडी है या गर्म है, क्योंकि पढ़ चुके हैं तो आंसर आ जाना चाहिए। आ कहाँ से रही है इससे भी अंदाजा लगा सकते हो। अगर अंटार्कटिका से, सरकम अंटार्कटिका कोल्ड करंट, जब नीचे वाली ये धारा ठंडी आ रही है और यही धारा टर्न हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है ये जलधारा कैसी है, ठंडी है प्रकृति में। आर्कटिक से आने वाली और अंटार्कटिका से आने वाली दोनों ही जलधाराएं प्रकृति में कैसी होंगी, ठंडी होंगी। ये पेरू की करंट ठंडी है, ये पेरू की करंट कहाँ तक पहुंचती है, इक्वेटर तक पहुंचती है। यहाँ तक आते आते ये कैसी होती जाती है, धीरे धीरे गर्म, क्योंकि इक्वेटर के पास टेम्परेचर क्या है, ज़्यादा है, धीरे धीरे गर्म होती जाती है और गर्म होकर के ये चल पड़ती है इक्वेटोरियल करंट के रूप में। यहाँ से ये करंट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं किस तरह से क्यूरोसिवो की करंट ऊपर चली जाती है, और ये ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट जो कि प्रकृति में कैसी होती है, वार्म होती है, ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी हिस्से में किस तरह से ये धारा चलती है ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। कहाँ पे, जब हमने साउथ पैसिफिक ओशियन की करंट को डिस्कस किया था। अब हम पेरू की करंट कैसी है, ठंडी है। अब हम एक स्थिति देखते हैं जिसे हम कहते हैं काउंटर पेरू करंट। आखिर वो क्या है, देखिए जब सूर्य यहाँ पे इक्वेटर पे वर्टिकल लंबवत चमक रहा होता है, हम बात कर रहे हैं सितंबर की, धीरे धीरे सन जो है वो शिफ्ट करता है और बेसिकली ये हम आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं कि सूर्य अब मकर रेखा पे है, सूर्य विषुवत, एक्चुअल में सन थोड़ी रोटेट कर रहा है, अर्थ जो है वो सन के अराउंड रिवॉल्व कर रही है, ये हम सभी जानते हैं ये बात तो, लेकिन आम बोलचाल की भाषा में हम कह देते हैं कि सूर्य की स्थिति क्या चल रही है, ठीक है। तो सन जो है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, शिफ्ट हो रहा है। सितंबर से अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। दिसंबर में कहाँ पे लंबवत चमकता है, मकर रेखा के ऊपर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के ऊपर दिसंबर में। अब क्या केवल सन ही शिफ्ट होता है क्या? नहीं, हम सभी जानते हैं कि धीरे-धीरे सारे प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होते हैं। जो व्यापारिक पवनें पहले इक्वेटर पे आपस में मिल रही थी और ईस्ट टू वेस्ट चल रही थी, अब वो व्यापारिक पवनें, क्योंकि आईटीसीजेड शिफ्ट हो रहा है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन जो है वो शिफ्ट हो रहा है, है ना, उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र जो है वो शिफ्ट हो रहा है, लो प्रेशर बेल्ट धीरे-धीरे शिफ्ट हो रहा है। कहाँ पे आ गया, जब सूर्य यहाँ पे मकर रेखा पे है तो यहाँ पे आईटीसीजेड फॉर्म हो रहा है। इसका मतलब साउथ जो हेमिस्फेयर है, जो दक्षिणी गोलार्ध है, उससे आने वाली व्यापारिक पवनें तो आ रही हैं यहाँ पे, ठीक है। इनकी डायरेक्शन क्या होती है, दक्षिणी गोलार्ध में जो व्यापारिक पवनें हैं अपनी बाईं तरफ मुड़ती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो लेफ्ट साइड में टर्न हो रही हैं, ठीक है, लेकिन जो उत्तरी गोलार्ध की पवनें हैं, अब क्योंकि उनको मकर रेखा तक पहुंचना है, इसका मतलब वो इक्वेटर को पार करके आती हैं। इक्वेटर को जैसे ही पार करती हैं, जैसे ही दक्षिणी गोलार्ध में एंट्री लेती हैं, उत्तरी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें जैसे ही दक्षिणी गोलार्ध में एंटर करती हैं, वैसे ही अपने कौन सी डायरेक्शन में मुड़ेंगी, बाईं तरफ मुड़ेंगी। इसका मतलब इनकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी। ये व्यापारिक पवन ऐसे जा रही है और ये ऐसे जा रही है, और ये क्या करती है, जो सितंबर में यहाँ पे गर्म हुआ पानी था, धीरे धीरे अपने साथ साथ क्या ले आती हैं, इस वार्म वाटर को ले आती हैं मकर रेखा तक, क्योंकि व्यापारिक पवनें अपनी कहाँ तक गति लेकर आ रही हैं, मकर रेखा तक पहुंच रही हैं, तो साथ साथ क्या करती हैं, गर्म पानी को भी ले आती हैं, ठीक है। नीचे से आ रही थी पेरू करंट जो कि प्रकृति में थी ठंडी, ऊपर से आ रही है एक गर्म जलधारा। क्यों आ रही है, इसका कारण व्यापारिक पवनों की हमने देख लिया किस तरह से डायरेक्शन चेंज होती है। ऊपर से आ रही है गर्म जलधारा, वार्म करंट आ रही है, नीचे से कोल्ड ऊपर से वार्म, इसीलिए इसको हमने क्या कहा, ये है counter Peru current, counter Peru current. प्रकृति में कैसी है, गर्म, इसीलिए हमने कहा काउंटर पेरू करंट। अब यहाँ पे गर्म और ठंडी दोनों जलधाराएं मिल रही है, कहाँ पे, मकर रेखा पे। कौन सा समय चल रहा है, दिसंबर का महीना चल रहा है। एक ठंडी जलधारा, दूसरी गर्म जलधारा। ठंडी और गर्म जलधाराएं जब कभी आपस में मिलती हैं, वहां पे ये समुद्री जीव जंतुओं के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा फाइटोप्लैंक्टन बनते हैं, वहां पे बहुत ज्यादा जू प्लैंक्टन बनते हैं, मछलियां बहुत ज्यादा होती हैं। यहाँ पे क्या होता है, नीचे से कोल्ड वाटर भी ऊपर आ रहा है जो कि अपने साथ पोषक तत्वों को लेकर आता है। यहाँ पे अपवेलिंग होती है पानी की। देखिए जब इक्वेटोरियल करंट चल रही थी उसी समय जब धाराओं को डिस्कस किया था, हमने देखा था एक काउंटर इक्वेटोरियल करंट भी चलती है जो कि यहाँ पे अपवेलिंग में सहायक है, नीचे के ठंडे पानी को ऊपर लेकर आती है। कहाँ, दक्षिणी अमेरिका के तट पे। कौन से तट पे, पश्चिमी तट पे। डायरेक्शन नहीं भूलनी है, है ना। तो अमेरिका के, दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तट पे अपवेलिंग हो रही है, नीचे का ठंडा पानी ऊपर आ रहा है जो कि पोषक तत्वों से भरपूर है। ठंडी जलधारा गर्म जलधारा जहां कहीं मिलती है, मैराइन लाइफ जो है वो बहुत रिच हो जाती है, एक्वेटिक लाइफ बहुत रिच हो जाती है, बहुत ज्यादा यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन जू प्लैंक्टन बनते हैं। अब यहाँ पे वार्म और कोल्ड करंट मिली तो क्या केवल समुद्री जीव जंतुओं के लिए ही अच्छा है क्या? नहीं, यहाँ पे समुद्र के लिए कुछ खराब भी हुआ। क्या हुआ? समुद्र को बुखार हो गया। दुनिया में एकमात्र जगह जहाँ पे फीवर ऑफ सी, समुद्र को बुखार हो गया है। क्यों हो गया? क्योंकि ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा मिल रही है तो टेम्परेचर को थोड़ा तो इंक्रीज करेगी। जब गर्म जलधारा आई रही है, मिल रही है, तो टेम्परेचर को इंक्रीज किया। कितना? 14 डिग्री फ़ारेनहाइट। इतना तो बहुत होता है समुद्र को बुखार चढ़ने के लिए। यहाँ पे समुद्र को बुखार हुआ।
इसके बाद की स्थिति क्या होती है? अब यहाँ पे क्योंकि टेम्परेचर बढ़ चुका है, इस जगह पे टेम्परेचर बढ़ चुका है, क्या सूर्य हमेशा मकर रेखा पे ही रहेगा क्या? नहीं, धीरे धीरे सन जो है वो शिफ्ट होता है। दिसंबर से जनवरी, फरवरी, मार्च, फिर से मार्च में कहाँ पे आ गया है सन? इक्वेटर पे आ गया है। सन के साथ साथ सारे प्रेशर बेल्ट भी शिफ्ट हो रहे हैं, आईटीसीजेड भी शिफ्ट हो रहा है। इसका मतलब व्यापारिक पवनें फिर से शिफ्ट हो रही है। उत्तरी गोलार्ध से जो व्यापारिक पवनें अपनी यहाँ तक, यहाँ तक आ रही थी मकर रेखा तक, अब उनको यहाँ तक आने की नीड ही नहीं है। आईटीसीजेड यहीं पे है, वो यहीं तक आ रही है, यहीं तक आ रही है। इसका मतलब जब ये वापस खिसकना स्टार्ट हुई तो साथ साथ में क्या पानी भी खिसकेगा। अब ये पानी यहाँ से गर्म हुआ पानी जिसने ट्रेवल करना स्टार्ट किया दिसंबर से, दिसंबर के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च आते आते ये पानी कहाँ पहुंच रहा है? यहाँ पे। ये करंट कैसी आ रही है? वार्म करंट आ रही है। यही करंट क्या है? al nino करंट है। प्रकृति में कैसी है? वार्म है। इसके जनरेट होने के पीछे कारण क्या है वो भी जानेंगे, लेकिन किस तरह से एक गर्म जलधारा चल पड़ी, इस गर्म जलधारा को हमने नाम दिया al nino. इसे सबसे पह-, सबसे पहली बार कब महसूस किया गया था कि यहाँ पे समुद्र को बुखार हुआ है? तो 1600 शताब्दी के अंदर जो यहाँ के मछुआरे थे उन्होंने देखा। देखिए अब यहाँ के भूभाग को थोड़ा सा समझिए। चिली, ये आपको देश दिखाई दे रहा है चिली, और ये आपको देश दिखाई दे रहा है पेरू। पेरू की करंट कह रहे हैं ना, धाराओं का नाम किस तरह से दिया जाता है ये हम धाराओं वाले करंट वाले चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। ये पेरू, ये चिली दिखाई दे रहा है। यहाँ के मछुआरों ने कहा कि यहाँ पे अब अटाकामा डेजर्ट है, किस तरह का कोल्ड वाटर डेजर्ट कहलाता है। इसका मतलब डेजर्ट है, लेकिन जब यहाँ के लोग यहाँ पे तट पे आते हैं, कोस्ट पे आते हैं, तो उन्हें लगता है कि हाँ हमारे लैंड एरिया पे तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, लेकिन जैसे ही हम कोस्टल एरिया में आ रहे हैं, जैसे ही हम पानी को हाथ लगा रहे हैं, पानी कैसा महसूस हो रहा है? ठंडा महसूस हो रहा है। क्यों? क्योंकि पेरू की करंट प्रकृति में कैसी है? ठंडी है। लेकिन यहाँ के मछुआरों ने कहा कि हमने यहाँ के टेम्परेचर को गर्म होते देखा है, यानी इस पर्टिकुलर समुद्र को हमने गर्म देखा है, इसका तापमान बढ़ चुका है। ऐसा क्यों हुआ? तो देखिए धीरे धीरे वैज्ञानिकों ने इस पे शोध स्टार्ट किया और उन्होंने कुछ, देखिए अलग अलग थ्योरीज होती हैं geography में, है ना, टू द पॉइंट बात नहीं होती या ब्लैक एंड व्हाइट में आंसर नहीं दिया जाता बहुत सारे क्वेश्चंस का। यहाँ पे क्या कहा गया कि जितने भी न्यूक्लियर टेस्ट हो रहे हैं वो कहाँ पे होते हैं? ज़्यादातर साउथ पैसिफिक ओशन में होते हैं। और यहाँ पे क्या होती है? एनर्जी रिलीज होती है। अब किसी भी वाटर बॉडी की एनर्जी को कंटेन करने की कैपेसिटी होती है, जैसे ही वो कैपेसिटी खत्म होती है वैसे ही किसी ना किसी रूप में वो ऊर्जा निकलती है। यहाँ पे वो एनर्जी किस रूप में निकल रही है? वार्म करंट के रूप में निकल रही है। तो ऐसा कहा, लेकिन फिर कहा गया कि ये न्यूक्लियर टेस्ट तो अभी होने लगे हैं, लेकिन इसे तो 16वीं शताब्दी और हो सकता है उससे पहले भी ऐसा महसूस किया गया हो कि यहाँ का जो तापमान है वो बढ़ चुका है, पानी का, जल का तापमान बढ़ चुका है यहाँ का। तो फिर कहा गया इसके पीछे और क्या कारण हो सकता है? तो यहाँ पे कारण दिया गया कि उपसौर की जो स्थिति होती है, पेरीहेलियन, उपसौर की स्थिति 3 जनवरी को हमारी जो पृथ्वी है, हमारी अर्थ जो है, वो सन के सबसे ज़्यादा नज़दीक होती है। और जब अर्थ, जब पृथ्वी सूर्य के सबसे ज़्यादा नज़दीक है, उस स्थिति में सूर्य लंबवत कहाँ चमक रहा है? तो दिसंबर में यहाँ पे मकर रेखा पे था, तो 3 जनवरी को भी मकर रेखा के आसपास ही है। इसका मतलब हमारे दक्षिणी गोलार्ध को सूर्य नज़दीक होने की स्थिति के चलते सबसे ज़्यादा ऊर्जा मिलती है। और कितनी? उत्तरी गोलार्ध की तुलना में 7% ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त होती है दक्षिणी गोलार्ध को। और क्योंकि पैसिफिक ओशियन सबसे बड़ा महासागर है, हम बात करें इक्वेटर के नीचे साउथ पैसिफिक ओशियन की, तो इसका मतलब एनर्जी इसको ज़्यादा मिल रही है। अब यहाँ पे ये जो उष्मा इसको मिल रही है, धीरे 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 वो उष्मा बढ़ती जाती है और इसकी कंटेन करने की कैपेसिटी खत्म हो जाती है, तब ये धारा शुरू होती है, तब ये वार्म करंट चलती है। ये कुछ वैज्ञानिकों का कहना है। कंटिन्यूअस al nino के आने के पीछे, इस धारा के जनरेट होने के पीछे कारणों को खोजा जा रहा है, कंटिन्यू रिसर्च चल रही है। अच्छा, इसके अलावा पहले इसको, ये जो ओसिलेशन है इसको महसूस किया जा रहा था ऑस्ट्रेलिया और इसके अलावा जो दक्षिण अमेरिका का कोस्ट है वहां तक, लेकिन अभी की जो रिसर्च है उनके चलते कुछ और टर्म्स भी हमारे सामने आई हैं। जैसे हम अगर बात करें यहाँ पूर्वी प्रशांत महासागर और पश्चिमी महासागर की, पश्चिमी प्रशांत महासागर की, तो यहाँ पे लैंड से हम जानते हैं कि नदियों का जल आकर के गिरता है, तो जो तटीय इलाका आपको दिखाई दे रहा है, महासागरों का जो तटीय इलाका है, वहाँ पे पानी का जो खारापन है वो थोड़ा कम होता है, यानी जल थोड़ा मीठा होता है। किसके कंपैरिजन में? महासागरों के बीच के कंपैरिजन में। अगर महासागरों के ओशियन के मिड की हम बात करें, यहाँ पे खारापन ज़्यादा होता है, यहाँ पे तापमान भी ज़्यादा होता है। तो अब जो हम बात कर रहे थे वोकर सर्कुलेशन की, वो कैसे नॉर्मली कैसे वर्क करता है वो हमने देखा, लेकिन स्थिति क्या बनती है जिस साल al nino आ रहा होता है उस साल स्थिति क्या बनती है कि जो जलधारा इधर आकर के यहाँ के तापमान को बढ़ाना चाहिए था, वो जलधारा यहाँ तक ना पहुँच के यहीं से इस साइड चल पड़ी, कहाँ? दक्षिणी अमेरिका की तरफ। अब यहाँ जाकर के इसने तापमान को क्या कर दिया, बढ़ा दिया। अभी हमने काउंटर पेरू करंट को भी देखा था जिसने तापमान को बढ़ा दिया था। अब यहाँ पे जाकर के इसने यहाँ के तापमान को, यानी मिड ओशियन में और साउथ पैसिफिक ओशियन के ईस्ट के अंदर तापमान क्या है, टेम्परेचर हाई हो गया है। टेम्परेचर हाई हो गया, इसका मतलब प्रेशर कैसा हो गया है, लो हो गया है। यहाँ तापमान ज़्यादा होने से हवाएं ऊपर उठी, वही कन्वेक्शनल करंट, वहाँ पे कंडेंसेशन हुआ, ट्रोपोस्फेयर तक गई, कंडेंसेशन हुआ और यहाँ पे रेनफॉल हो गया। जो रेनफॉल सामान्य स्थिति में होना चाहिए था ऑस्ट्रेलिया के पास, वो रेनफॉल कहाँ हो गया है, दक्षिणी अमेरिका के पास। तो अच्छी बात है, बारिश हो गई, कहीं तो हुई, अच्छी बात है। नहीं, ये यहाँ के लिए अच्छी बात नहीं है। कारण क्या है देखिए, और ये केवल सामान्य बारिश नहीं, बहुत ज़्यादा बारिश, फ्लड तक आ जाती है, बाढ़ तक आ जाती है। कहाँ बारिश हो रही है? पेरू में बारिश हो रही है, चिली में बारिश हो रही है। Chile saltpetre N A N O three को क्या कहते हैं?
सोडियम नाइट्रेट को क्या कहते हैं? चिली साल्ट पीटर कहते हैं। ये चिली साल्ट पीटर जो है वो बहुत ज़्यादा बारिश के चलते ये घुल करके वाटर बॉडीज में चला जाता है। वाटर बॉडी में जाकर के ये शैवालों को बहुत ज़्यादा शैवाल बढ़ जाते हैं, जिसके चलते मैराइन एक्वेटिक लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा खतरा पैदा हो जाता है। इसका मतलब ये चिली साल्ट पीटर अपना ही नेगेटिव रोल प्ले कर रहा है। माइनिंग के अंदर और ज़्यादा इशू आने स्टार्ट हो जाते हैं इस चिली साल्ट पीटर के घुल जाने के नाते। अब यहाँ पे जो बारिश हुई उसके चलते और ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट हुए। और ये बारिश क्यों हुई? al nino के वर्ष में। सामान्य वर्ष में बारिश कहाँ होनी चाहिए थी? ऑस्ट्रेलिया के पास। अब बारिश कहाँ हो रही है? दक्षिणी अमेरिका के पास। अगर आपसे पूछा जाए क्या फिनोमिना जनरेट होता है, क्या स्थितियां बनती है, तो अभी हमने देखा हाई टेम्परेचर क्रिएट हो जाता है, जो कि लो टेम्परेचर था सामान्य स्थिति में। हाई टेम्परेचर क्रिएट हो जाता है दक्षिणी अमेरिका के पास, low pressure, high temperature low pressure यहाँ क्रिएट हो जाता है। और अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की, यहाँ पे low temperature high pressure create हो जाता है। हवाएं यहाँ पे नीचे उतर रही हैं। पहले हमने देखा था हवाएं ऊपर उठ रही हैं और यहाँ पे मॉइस्चर को लेकर के ऊपर उठ रही हैं और यहाँ पे कंडेंसेशन होकर के बारिश कर रही हैं। अब यहाँ पे क्या हो गया? सूखा, ड्रॉट, सूखे की स्थिति बनती है ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया यहाँ पे। और जिसके चलते हम ये सुनते हैं ना कि ऑस्ट्रेलिया में, इंडोनेशिया में, यहाँ के जंगलों में आग लगी हुई है। वो आग बारिश हो जाने से तो बुझ जाती है, लेकिन अगर बारिश नहीं हुई, अगर और ज़्यादा सूखे की स्थिति बन जाती है, और ज़्यादा ड्रॉट है, इसका मतलब वो आग और ज़्यादा फैलती है, एक और पर्यावरण को बड़ा नुकसान होता है। तो al nino के इंपैक्ट को आप देख पा रहे हैं, केवल भारतीय monsoon पे ही नहीं, अभी इंडियन ओशियन तक तो हम पहुंचे भी नहीं हैं, हम देख रहे हैं ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका में क्या स्थितियां बनती हैं। तो ये था al nino का इंपैक्ट, किस तरह से ये धारा चलती है। अब हम बात कर लेते हैं कि इंडियन ओशियन पे, अभी तो हम मैप के थ्रू ही समझ रहे हैं, इसकी थ्योरी अभी पढ़नी बाकी है। अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा कोई डाउट आपका रहता है तो क्लियर हो जाएगा थ्योरी को पढ़ते समय, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये समझिए कि किस तरह से ये जो al nino की वार्म करंट आ रही है, ये किस तरह से हमारे इंडियन ओशन पे इंपैक्ट डालती है ये धारा। अब यहाँ पे क्या है, इंडोनेशिया खुद में एक द्वीपीय देश है, इसके अलावा यहाँ पे हैं जल संधियां, उनको भी हम डिस्कस कर चुके हैं, स्ट्रेट्स हैं, है ना। इन स्ट्रेट्स के थ्रू ये वार्म करंट एंटर कर रही है कहाँ पे, इंडियन ओशन में। ये हमारा आपको दिख रहा है प्यारा भारत देश। अब यहाँ पे इंडियन ओशन में ये वार्म करंट एंटर हुई। सामान्य स्थिति में क्या होता है, सामान्य स्थिति में हमारे हिंद महासागर का अगर हम बात करें, अप्रैल मंथ इंपॉर्टेंट होते हैं ना हमारे लिए, अप्रैल, मई और जून, इस स्थिति में हमारे हिंद महासागर में क्या कंडीशन बनती है और हमारे लैंड एरिया पे, हमारे भारत में क्या स्थिति बनती है भूभाग पे, इसको जानते हैं। अप्रैल, मई, जून भूभाग पे टेम्परेचर क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, हाई टेम्परेचर। कारण सन जो है वो शिफ्ट होता जा रहा है, मार्च के बाद अप्रैल, मई और जून आते आते तो कहाँ पे है, कर्क रेखा पे, और ये कर्क रेखा आपको गुजरती हुई दिखाई दे रही है। हाई टेम्परेचर है अप्रैल, मई, जून, हाई टेम्परेचर लो प्रेशर बना हुआ है, और इस लो प्रेशर के बेल्ट को भरने के लिए हवाएं आती हैं। वो हवाएं कहाँ से आती हैं, इंडियन ओशियन से आती हैं। कैसे आती हैं, इंडियन ओशियन में पानी का तापमान, जल स्तर जो है, जल के, जल का जो ऊपरी जल का जो तापमान है वो कैसा है, कम है।
लो टेम्परेचर है। लो टेम्परेचर है तो प्रेशर कैसा है? हाई। हाई प्रेशर से हवाएं चलनी चाहिए लो प्रेशर की तरफ। मैं बार बार इरेज कर रही हूँ इसको ताकि आप लोग क्लियरली समझ पाएं इस बात को। यहाँ पे हाई टेम्परेचर है, लो प्रेशर है और इंडियन ओशियन के अंदर लो टेम्परेचर है, हाई प्रेशर है। हवाएं कहाँ से चलती हैं? हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। अब जब वाटर बॉडी के ऊपर से हवाएं जा रही हैं, मॉइस्चर अपने साथ लेते हुए जाती हैं और यही क्या है? हमारा monsoon है। जितना ज़्यादा यहाँ का पानी ठंडा होगा, प्रेशर उतना ही ज़्यादा, दाब उतना ही उच्च होगा और हवाएं उतनी तेज गति से हमारे भारत की तरफ आएंगी। क्यों? क्योंकि लो प्रेशर भारत बना हुआ है हाई टेम्परेचर के चलते। अब इस निम्न दाब को भरने के लिए हवाएं आई, अपने साथ मॉइस्चर लेते हुए आई और यहाँ पे आकर के बारिश की, हमारी वर्षा अच्छी हुई। लेकिन अब यूँ समझिए कि अगर एक करंट ऐसी आ रही है जो हमारे इंडियन ओशियन के टेम्परेचर को बढ़ा रही है, भाई इंसान हो या ओशियन हो, टेम्परेचर बढ़ा हुआ अच्छी बात नहीं लग रहा है यहाँ पे हमारे हिंद महासागर के कंटेक्स्ट में। देखिए कैसे हिंद महासागर में एक वार्म करंट ने एंट्री ली। ये वार्म करंट कौन है? al nino है। इसने आकर के यहाँ के तापमान को क्या कर दिया? बढ़ा दिया। हाई टेम्परेचर हुआ तो प्रेशर कैसा हो जाएगा? लो। भारत में भी हाई टेम्परेचर लो प्रेशर है, यहाँ पे भी हाई टेम्परेचर लो प्रेशर है। हवाएं कैसे चलेंगी भारत की तरफ? हवाएं क्या होंगी? जैसे ही यहाँ का तापमान बढ़ा, हवाएं ऊपर उठी और उन्होंने कंडेंसेशन होकर के वहीं पे बारिश कर दी और बात खत्म हुई। यानी monsoon कैसा हो गया? वीक हो गया हमारे भारत के लिए। अब भारत में अच्छी वर्षा नहीं होगी। तीन ऐसी कंडीशन बनती हैं, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं, बहुत शॉर्ट में डिस्कस कर लेते हैं। monsoon को डिटेल में पढ़ते समय, भारतीय monsoon को जब हम डिटेल में पढ़ेंगे तब और ज्यादा जानेंगे। तीन कंडीशन बनती हैं, क्या-क्या बनती हैं? al nino आया और भारत में रेनफॉल अच्छा हुआ। al nino आया, भारत में रेनफॉल बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ। al nino का प्रभाव रहा, लेकिन al nino का प्रभाव रहा और भारत में ड्रॉट, सूखे की स्थिति बन गई। ये तीन कंडीशन है। नॉर्मल बारिश हुई, नॉर्मल रेनफॉल हुआ, नॉर्मल से भी ज़्यादा अच्छा रेनफॉल हुआ al nino के प्रभाव के बावजूद। ऐसा क्या होता है कि al nino आने के बावजूद हमारे यहाँ पे अच्छा रेनफॉल हो सकता है, एक कंडीशन ऐसी बन सकती है। तो देखिए, इंडियन monsoon को डिस्कस करते समय डिटेल में जानेंगे कि भारतीय monsoon पे बहुत बड़े प्रभाव किस किस के रहते हैं। हम जानते हैं हिमालय का अपना बहुत बड़ा प्रभाव रहता है हमारे monsoon के ऊपर। इसके अलावा तिब्बत के पठार का, थार के डेजर्ट का। देखिए, अगर al nino की धारा ने आकर के इंडियन ओशियन के तापमान को बढ़ा दिया है, लेकिन उसके बावजूद भारत में वर्षा अच्छी हुई है, उसके पीछे कारण क्या होता है कि यहाँ पे आपको थार का डेजर्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको तिब्बतन प्लेटू दिखाई दे रहा है और यहाँ पे ये हिमालय रेंज दिखाई दे रही है। इन तीनों से उठने वाली जो कन्वेक्शनल करंट है, जब तिब्बत का प्लेट्यू, थार का डिजर्ट बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, यहाँ से नमी, मॉइस्चर जो है कन्वेक्शनल करंट ऊपर उठती हैं और यहाँ से हिमालय से एल्बिडो के रूप में यहाँ पे किस तरह से रेडिएशन के थ्रू जो मॉइस्चर है वो ऊपर उठता है, कन्वेक्शनल करंट उठती हैं। ये convectional current north east jet के रूप में 15 से 20 डिग्री इक्वेटर को पार करते हुए साउथ हेमिस्फेयर में 15 से 20 डिग्री पे ये जेट उतरती है। अगर ये जेट ये देखती है कि यहाँ से उठने वाली हवाएं अपने साथ मॉइस्चर लेकर के ऊपर उठ रही हैं, भारत में नहीं जा रही हैं, तो ये जेट जब यहाँ पे नीचे उतरती है, धीरे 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 प्रेशर डाल करके इन मानसूनी हवाओं को भेज देती है कहाँ पे, भारत की तरफ, और भारत में अच्छा monsoon हो जाता है, अच्छी बारिश हो जाती है। यानी यहाँ पे काम किसने किया, al nino आने के बावजूद यहाँ पे मेजर रोल प्ले कर दिया, बहुत एक्टिव फॉर्म के अंदर रोल प्ले कर दिया हिमालय ने, तिब्बत के पठार ने और थार के डिजर्ट ने। पूरा कंडीशन, पूरी स्थिति को जानेंगे जब हम डिटेल में पढ़ेंगे। दूसरी टर्म, जब ये नॉर्थ ईस्ट की जेट जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है तो ये बहुत स्ट्रॉन्गली इस उठी हुई मानसूनी हवाओं को दबाती है, उतनी ही स्ट्रॉन्गली ये मानसूनी हवाएं भारत की तरफ आती हैं। इससे क्या मेंटेन हो जाता है, हमारा monsoon बहुत अच्छा, यानी बारिश बहुत ही ज़्यादा होती है, सामान्य से भी बहुत ज़्यादा अच्छी। al nino का प्रभाव था, लेकिन तिब्बत के पठार ने, हिमालय ने और थार के डिजर्ट ने सक्रिय भूमिका निभाते हुए इस al nino के प्रभाव को खत्म कर दिया। लेकिन अगर ये निष्क्रिय हो जाएं, अगर उनसे उठने वाली कन्वेक्शनल करंट जो है वो बहुत कम उठे, उठे ही ना, तो ये जेट कैसी हो जाएगी जो नॉर्थ ईस्ट से आ रही है, बहुत धीमी हो जाएगी और ये जेट अपना प्रभाव नहीं दिखा पाएगी। और al nino की करंट ने जो तापमान बढ़ाया है यहाँ का, यहीं से हवाएं उठी और उन्होंने यहीं पे वर्षा कर दी, तो फिर भारत का monsoon कैसा हो जाएगा, फीका पड़ जाएगा, monsoon में बारिश नहीं होगी और हमारे यहाँ पे ड्रॉट सूखा आ जाएगा। तो al nino का पूरी तरह से प्रभाव आ जाएगा। तो आप समझ पा रहे हैं, तीन अलग अलग कंडीशन बन सकती हैं। al nino की धारा कैसे चलती है, कहाँ पे ये वर्क होता है, इसको एंसो क्यों कहते हैं, सदर्न ऑसिलेशन, क्योंकि ये तापमान का डिफरेंस किस तरह से ये एक तरह से दोलन कर रहा है, ऑसिलेट हो रहा है, कहाँ से, मिड ओशियन से east ocean, east Pacific ocean की हम बात कर रहे हैं ना। बार बार नाम तो आपको ध्यान रह ही जाएगा क्योंकि पूरा जो मामला है ये प्रशांत महासागर में ही चल रहा है और वो भी साउथ पैसिफिक ओशन में। ईस्ट और वेस्ट की हम बात कर रहे हैं, ईस्ट और वेस्ट कैसे यहाँ का तापमान ज़्यादा सामान्य स्थिति में लो प्रेशर और यहाँ पे लो टेम्परेचर और हाई प्रेशर। लेकिन ये वॉकर सर्कुलेशन कैसे नॉर्मल होता है और कैसे वीक होता है। लेकिन जब al nino की स्थिति होती है, यहाँ पे low temperature high pressure maintain हो जाता है और यहाँ पे हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर मेंटेन हो जाता है। हमने चिली साल्ट पीटर की भी बात की, आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे लिख करके कि इंडियन सॉल्ट पीटर किसे कहते हैं, ठीक है। NaNO3 तो क्या है, चिली सॉल्ट पीटर है। चिली में पाया जाता है ये सोडियम नाइट्रेट, इसलिए इसको नाम दे दिया चिली सॉल्ट पीटर, ठीक है। तो ये हमने देखा मैप के थ्रू कि किस तरह से सामान्य स्थिति होती है, वॉकर सर्कुलेशन होता है, ट्रेड विंड्स किस तरह से अपना काम करती हैं और जब सूर्य की स्थिति बदलती है उस समय में हवाएं किस तरह से बदलती हैं, धाराएं अपनी दिशा कैसे बदलती हैं। अब हम इसको देख लेते हैं थ्योरी के अंदर। प्रशांत महासागर पैसिफिक ओशन में सामान्य परिस्थिति की जब हम बात करते हैं, जो ट्रेड विंड्स हैं, व्यापारिक हवाएं, वो भूमध्य रेखा के साथ साथ पश्चिम की ओर बहती हैं, जो दक्षिणी अमेरिका से गर्म पानी को एशिया की ओर ले जाती हैं। उस गर्म पानी की जगह लेने के लिए ठंडा पानी गहराई से आता है, इसी घटना को अपवेलिंग कहते हैं। ये अपने साथ पोषक तत्वों को लेकर आता है।
और यहाँ पे क्या होता है, मैराइन एक्वेटिक लाइफ बहुत रिच होती है, यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन बनते हैं। al nino और la nina दोनों एक दूसरे के विपरीत घटनाएं हैं। la nina बेसिकली क्या है कि जो ट्रेड विंड्स चल रही हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग चलना स्टार्ट हो जाती हैं, तो जो monsoon अच्छा होता है, जो अच्छी बारिश ऑस्ट्रेलिया पे होती है वो और ज़्यादा अच्छी हो जाती है और कभी-कभी तो बाढ़ भी आ जाती है। al nino और la nina दो विपरीत जलवायु पैटर्न है। al nino के ठीक विपरीत la nina होती है जो इन सामान्य स्थितियों से अलग होती है। al nino दक्षिणी दोलन, एंसो क्या है, al nino सदर्न ऑसिलेशन क्या है, अभी हमने देखा ही। al nino और la nina का प्रभाव क्या होता है, मौसम पे इसका प्रभाव पड़ता है, हमारे यहाँ पे monsoon पे इसका प्रभाव रहता है। जंगल की आग हमने देखा किस तरह से, भाई ऑस्ट्रेलिया है, इंडोनेशिया, यहाँ के जंगलों में आग लग ही जाती है, लेकिन बारिश हो जाने के नाते वो आग बुझ भी जाती है। लेकिन अगर बारिश नहीं हुई, al nino का प्रभाव रहा, तो वो आग लगी ही रहेगी। पारिस्थितिकी तंत्र पे इसका प्रभाव पड़ता है। भाई जब हमने देखा कि सामान्य स्थिति में मछलियों के लिए अच्छा है, मच्छ-, मत्स्य उत्पादन के लिए अच्छा है, मछलियों को खाने वाले जो जीव जंतु हैं उनके लिए बेहतर है, लेकिन अगर अपवेलिंग की घटना दक्षिण अमेरिका के पास ना हो, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए, चिली साल्ट पीटर बह करके वाटर बॉडी तक आ जाए, जिसके चलते शैवाल हो जाते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा, जिसके चलते एक्वेटिक लाइफ के लिए बहुत बड़ा खतरा बन जाते हैं ये, और इसके साथ साथ जो ह्यूमन है उनके भी हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट डालते हैं, माइनिंग के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट डालते हैं, तो ये पूरी हमारे इकोसिस्टम को गड़बड़ा देता है al nino, है ना। अर्थव्यवस्थाओं पे इसका, अब जब इतनी सारी चीज़ों पे प्रभाव पड़ रहा है तो इकोनॉमी पे तो प्रभाव आना ही आना है, तो अर्थव्यवस्थाओं पे al nino और la nina का प्रभाव पड़ता है। क्योंकि बहुत बार वनडे एग्जाम में इस तरह के पॉइंट्स दे करके यानी ऑप्शन दे करके आपसे पूछ लिया जाता है, तो आपको लगेगा al nino का प्रभाव अर्थव्यवस्था पे कैसे आ सकता है, बिल्कुल आता है अर्थव्यवस्था पे, इकोनॉमी पे। एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा प्रभावित हो रहा है और क्योंकि बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है एग्रीकल्चर सेक्टर हमारी इकोनॉमी में, तो हमारी इकोनॉमी प्रभावित होती है। al nino की घटना आमतौर पर 9 से 12, ये अनियमित है, इर्रेगुलर है, कहा नहीं जा सकता कि लगभग इतने ही टाइम के बाद ऐसा होगा, कभी नहीं कहा जा सकता। al nino की घटना आमतौर पे 9 से 12 महीनों तक चलती है, कभी-कभी सालों तक भी चल सकती है। al nino और la nina घटनाएं नियमित समय पे नहीं होती, स्टार लगाना है इस बात पे। अगर आपको ऑप्शन दिया जाता है कि ये रेगुलर बेसिस पे होती हैं और 3 टू 4 ईयर के इंटरवल पे आ ही जाता है al nino, ऐसा नहीं है। बहुत बार 7 साल तक नहीं आता, बहुत बार 3 साल के बाद भी आ जाता है। al nino का मतलब क्या होता है, ये एक स्पेनिश वर्ड है। जब यहाँ पे मछुआरों ने, पेरू के तट पे मछुआरों ने देखा, फिर इसका नाम दिया गया। यहाँ पे ये al nino क्या है, स्पेनिश वर्ड है, जिसका मतलब होता है लिटिल बॉय, छोटा लड़का, या इसको बहुत जगह आप मेल चाइल्ड भी देख लेंगे लिखा हुआ, मेल चाइल्ड। दक्षिणी अमेरिका में पहली बार 1600 के दशक में, 1600 के शताब्दी में प्रशांत महासागर में असामान्य रूप से गर्म पानी देखा गया था कि यहाँ का वाटर कैसा हो रहा है, वार्म हो रहा है, जबकि पेरू के पास तो पानी कैसा होना चाहिए, ठंडा होना चाहिए। al nino एक वैश्विक जलवायु घटना है जो उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर के ऊपर हवाओं, इसीलिए हमने ट्रेड विंड्स को देखा, और समुद्र की सतह का जो तापमान है उसमें किस तरह से बदलाव आता है। एक बार पश्चिमी जो प्रशांत महासागर है वहाँ का तापमान ज़्यादा है और एक बार हम ये देख रहे हैं कि पूर्वी प्रशांत महासागर का तापमान ज़्यादा है। ध्यान रखना है, तापमान कोई ऐसे ज़्यादा नहीं है कि 30-40 डिग्री ज़्यादा बढ़ गया है, नहीं, पूर्वी और पश्चिमी प्रशांत महासागर के तापमान के अंतर की जब हम बात कर रहे हैं, डिफरेंस की, तो ध्यान रखना है 0.5 डिग्री सेल्सियस ही तापमान में अंतर होता है, लेकिन धाराओं के चलने के लिए इतना अंतर काफ़ी होता है। और जब हम बात कर रहे थे धाराओं के चैप्टर में कि किस तरह से ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जो पानी है वो आकर के इकट्ठा हो जाता है और जिसके चलते वहाँ पे धाराओं का चौराहा उसे कहा जाता है, वहाँ पे वाटर लेवल अप हो जाता है। ये al nino जब आता है, यहाँ पे जब पानी इकट्ठा होता है वाटर लेवल अप हो जाता है और यहाँ से जो पानी है वो किस तरह से काउंटर के रूप में चलता है ये भी हम देख चुके थे धाराओं वाले चैप्टर में, है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट्स आपको पता हो ऑलरेडी। और ये टेम्परेचर डिफरेंस यूं मत समझ लेना कि कोई 20 30 40 डिग्री का अंतर रहता होगा, नहीं, पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड का अंतर रहता है। al nino के दौरान व्यापारिक हवाएं कैसी हो जाती हैं, कमजोर हो जाती हैं। अमेरिका के पश्चिमी तट के पास पानी गर्म हो जाता है, अभी हमने देख ही लिया कि कैसे गर्म होता है। नीचे से ठंडे पानी के ऊपर आने की घटना कम हो जाती है, यानी अपवेलिंग जो है दक्षिणी अमेरिका के पास वो कम हो जाती है या फिर होती ही नहीं है। गर्म पानी के कारण प्रशांत जेट स्ट्रीम अपनी तटस्थ स्थिति से दक्षिण की ओर बढ़ जाती है, जिसका प्रभाव ये होता है कि उत्तरी अमेरिका और कनाडा के क्षेत्र में सामान्य से अधिक सूखा और गर्म होता है, लेकिन यूएस की खाड़ी तट और दक्षिण पूर्व में सामान्य से अधिक वर्षा होती है और इवन बाढ़ भी आ जाती है। अगर मध्य अमेरिका, दक्षिण अमेरिका की बात करें, वहां पे बाढ़ की स्थिति भी बन जाती है। al nino का समुद्री जीवन पे बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है, हमने देखा ही किस तरह से एक्वेटिक लाइफ को ये प्रभाव अपना इंपैक्ट डालता है। सामान्य परिस्थितियों में पानी जब गहराई से सतह पे आता है, नीचे से पानी सतह पे आता है, तो यह पानी ठंडा और पोषक तत्वों से भरपूर होता है। Under normal circumstances water comes to the surface from the depth, this water is cold and rich in nutrients. L और इसी को क्या कहते हैं, अपवेलिंग कहते हैं। al nino के दौरान पानी के ऊपर उठने की जो प्रक्रिया है, अपवेलिंग जो है वो कमजोर हो जाती है, कम हो जाती है या होती ही नहीं है। पोषक तत्वों के बिना तट से दूर फाइटोप्लैंक्टन कम होते हैं, जू प्लैंक्टन कम होते हैं, इनको खाने वाली मछलियां जो हैं वो कम हो जाती हैं, फिशरी कम हो जाती है। और देखिए एक्वेटिक लाइफ भी किस तरह से हम देखते हैं कि मछलियों को खाने वाले जीव जंतु जो हैं और इसके अलावा मछली जिनको खाती है वो प्रभावित होते हैं। तो हमारी बायोडाइवर्सिटी जो है यानी जो पारिस्थितिकी है वो पूरी गड़बड़ा जाती है, जैव विविधता गड़बड़ा जाती है। la nina क्या होता है, al nino का जस्ट अपोजिट क्या है, la nina है। la nina स्पेनिश वर्ड है जिसका मतलब होता है लिटिल गर्ल या फीमेल चाइल्ड। क्योंकि जस्ट अपोजिट है तो जब हमने कहा al nino मेल चाइल्ड है तो la nina क्या है, फीमेल चाइल्ड है। la nina को कभी-कभी al nino विएजो या एंटी al nino या एक ठंडी घटना, ठंडी धारा भी कह दिया जाता है। la nina का al nino के विपरीत प्रभाव होता है। al nino में जहां ड्रॉट की सिचुएशन बन रही थी, la nina में सामान्य से ज्यादा अच्छी बारिश की स्थिति बनती है। la nina घटनाओं के दौरान व्यापारिक हवाएं, ट्रेड विंड्स जो हैं, देखिए दो ही टर्म को हमने समझा है, वॉकर सर्कुलेशन को देखा है और व्यापारिक हवाओं को हमने देखा है, और किस तरह से ओशियन का जो टेम्परेचर है उसमें अंतर आता है, एक तरफ पूर्वी प्रशांत महासागर में, एक तरफ पश्चिमी प्रशांत महासागर में। तो इतनी ही टर्म को आपको बेसिकली समझना है al nino के लिए, है ना। कोई कंफ्यूजन I hope होना ही नहीं चाहिए आपको।
la nina घटनाओं के दौरान व्यापारिक हवाएं जो हैं वो सामान्य से भी अधिक तेज हो जाती हैं, जो एशिया की तरफ गर्म पानी को धकेलती हैं। अमेरिका के पश्चिमी तट के पास पानी के ऊपर उठने की प्रक्रिया और ज़्यादा बढ़ जाती है, अपवेलिंग और ज़्यादा बढ़ जाती है, पोषक तत्व और ज़्यादा ऊपर आते हैं। प्रशांत महासागर में ये ठंडे पानी जेट स्ट्रीम को उत्तर की तरफ धकेलते हैं। इससे दक्षिणी अमेरिका में तो ड्रॉट होता है, प्रशांत उत्तर पश्चिम और कनाडा में भारी बारिश या फिर बाढ़ आ जाती है। la nina वर्ष के दौरान दक्षिण में सर्दियों का तापमान सामान्य से ज़्यादा गर्म और उत्तर भारत की अगर हम बात करें नदर्न हेमिस्फेयर की और हमारे भारत की, तो सामान्य से अधिक ठंडी होती हैं सर्दियाँ la nina के कारण। लेकिन ये अपना इम्पैक्ट कम कर भी सकते हैं, इनका प्रभाव उतना ना आए जब अदर फैक्टर अपना प्रभाव ज़्यादा छोड़ें। la nina के कारण अधिक गंभीर तूफान भी आ सकते हैं। ये था al nino और la Nina. Basically El Nino के जस्ट अपोजिट ही, यानी सामान्य स्थिति को थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग कर दीजिए, डायरेक्शन नहीं बदलनी है किसी भी धारा की और व्यापारिक पवनों की, ठीक वो स्थिति रहती है la nina के अंदर। al nino के अंदर टेम्परेचर और हवाओं की डायरेक्शन ये आपको पता रहनी चाहिए, जो कि मैप के थ्रू हमने समझा है। तो I hope आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ये थी आज की हमारी क्लास। बहुत छोटा सा टॉपिक है al nino la nino, लेकिन इसका प्रभाव बहुत बड़ा है। और क्योंकि केवल अर्थव्यवस्थाओं की बात नहीं है, आपके और हमारे जीवन पे इस al nino का इम्पैक्ट आता है, है ना। जिस तरह से हीट वेव चल रही है, जिस तरह से हमारा एग्रीकल्चर जो है वो प्रभावित होता है, तो आपके और हमारे जीवन पे ये प्रभाव डालता है। तो ये घटना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, हमारे जीवन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है अपने आप में, क्वेश्चन पूछे जाने के अकॉर्डिंग भी। I hope आपका ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट चैप्टर में हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।